कॉंग्रेस पार्टी के स्थर पर कितनी अस्वेस्थ हो गई हो उसको अधारन इस बात से समझा जा सकता है कि डोनेट फॉर देश का कारेक्रम तो रहो ने लॉंच कर दिया एकिन उसी नाम की वेबसाइट बनाना भूल गए आज के सोचना करांती के युग में ऐसी गलती शाहदी कोई करे लेकिन कॉंग्रेस में कुछ भी हो सकता है दूसरी और भाजपा बैठी है कि कॉंग्रेस की गलतियों का लाब उठाने के लिए इसलिए डोनेट फॉर देश के कैंपेंज शुरू किया कॉंग्रेस ने और इसी नाम से डोमेन रेजिस्टर करा लिया भाजपा ने अब दान दाताओं के सामने मुश्किल या होगी कि अगर वो इंटरनेट पर डोनेट फॉर देश सर्च करेंगे तो भाजपा की बनाई वेबसाइट डोनेट फॉर देश दिख जाएगी जो भाजपा के लिए डोनेशन करने वाले पेज पर ले जाएगी जबकि एक न्यूस पोर्टल ने इसी कैमपेइन से मिलता जुलता डोमेन बना भी लिया और उसे अपने डोनेशन पेज पर री डारेक्ट भी कर दिया है कॉंग्रिस में जिन भी लोगों ने या कैमपेइन प्लान किया और उन्होंने यहां भी मानों कोई घोटाला कर दिया देश के नाम पर पैसे मागने का अभियान चुरू किया डोनेट फॉर देश के नाम से और उस डोनेशन के लिए जो वेबसाइट बनाई उसका नाम डोनेशन फॉर आई एन सी कर दिया है वैसे इस वतंतृत का बाद कॉंग्रिस का अपना राजनीतिक चरित्र ऐसा बन गया है कि अगर उसके नेता कोई काम करे और उसमें घोटाला ना हो तो भरोसा करना मुश्किल है कि क्या सच मुच यह कॉंग्रिस का ही नेता है घोटाला और कॉंग्रिस एक दूसरे के परयावाची जैसे हो गए हैं उसके नेता सत्ता में रहें या पार्टी का काम करें घोटाला करने से चूपते नहीं शायद इसलिए इस डोनेशन कैमपेइन में डोमेन घोटाला हो गया और अधर 2014 में जब से कॉंग्रिस केंदरी की सत्ता से बाहर गई उसके नेता उसको छोड़ कर जा रहे हैं सत्ता में नहीं लोटने वाले जब पार्टी का ही कोई भविश्य नहीं तो फिर उनका क्या भविश्य होगा